हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अभी मैं आउट ऑफ कंट्री हूँ, मैं कनाडा में हूँ। तो अगर आप personal session चाहते हैं या फिर किसी भी रीज़न के लिए मुझे कांटेक्ट करना चाहते हैं, आप व्हाट्सएप मैसेज करेंगे या फिर व्हाट्सएप कॉल करेंगे तो बेहतर रहेगा। और हो सकता है देखिए जवाब देने में थोड़ा सा डिले हो जाए क्योंकि यहाँ पे दिन रात का फ़र्क है, लेकिन अगर आप व्हाट्सएप कॉल या फिर व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो आपको जवाब ज़रूर मिलेगा और आप अपना personal session भी बुक करा सकते हैं। और देखिए कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मेंशन है, उसी पे ही आप व्हाट्सएप कॉल और मैसेज मुझे कर सकते हैं। एंड इसी के साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए लियोज, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं लियोज, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है थ्री ऑफ कप्स। और ये कार्ड कहता है कि मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में कोई सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन या तो हो रही है या फिर आप प्लान करना चाह रहे हैं। कहीं ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग पे ज़्यादा फोकस रह रहा है, आप ज़्यादा लोगों के साथ सोशलाइज कर रहे हैं। और कुछ लियोज़, देखिए मैं फिर से कहूँगी, कुछ लियोज़ के लिए थर्ड पार्टी की भी एनर्जीज रह सकती हैं। ये थर्ड पार्टी कुछ लियोज़ की तरफ से हो सकती है, कुछ लियोज़ के Partner की तरफ से हो सकती है। और फिर से मैं कहूँगी कोई भी हो सकता है, या तो कुछ लियोज़ यू नो किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं Partner के अलावा, या फिर उनके Partner लियोज़ आपके अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। और फिर से देखिए ये बहुत कम लियोज़ के ऊपर एप्लीकेबल है। ओवरऑल या फिर इन जनरल के लिए ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग पे ज़्यादा फोकस रह रहा है। लेकिन देखिए डीपर लेवल के लिए ऑब्सेशन एंड ग्रीड का कार्ड कहता है कि सरफेस लेवल पे जो भी फन, मज़ा, एंजॉयमेंट आप कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन कोई चीज़ आपको परेशान कर रही है, किसी चीज़ को लेकर फिर से मैं कहूँगी एक दुविधा, एक उलझन रहती हुई दिख रही है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, यहाँ पर ये परेशानी भी सब लियोस के लिए डिफ़र कर सकती है। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपनी फीलिंग्स को सप्रेस कर रहे हैं, आप खुल के you know अपनी अगेन मैं कहूँगी इमोशंस और फीलिंग्स को नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि बहुत एक ऑब्सेसिव, बहुत एक पॉजिटिव सी एनर्जीज़ आप अपने Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। और देखिए जो दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पे ऑब्सेशन एंड ग्रीड का कार्ड सिंपली कहता है कि एक परेशानी, एक उलझन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए फेलियर का कार्ड भी कहता है कि किसी चीज़ को लेकर एक नाकामयाबी भी आप अगेन मैं कहूँगी महसूस कर रहे हैं। ये भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ लियोस के लिए हो सकता है कि आपने इस Relationship से रिलेटेड या फिर किसी भी चीज़ से रिलेटेड पीछे कुछ एफर्ट करे, कुछ मेहनत करी, उसी से रिलेटेड आपको एक पॉजिटिव आउटकम नहीं मिला जिसकी आपको उम्मीद थी, और इसलिए कहीं you know आप थोड़े से मायूस हो रहे हैं। या देखिए अगेन मैं आपको कहूँगी कोई भी रीज़न हो सकता है जिसकी वजह से एक नाकामयाबी आप महसूस कर रहे हैं, और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी सिक्स ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहीं पास्ट की बात करता है और आप you know past पे ज़्यादा फोकस कर रहे हैं। यहाँ पे भी सबके लिए डिफ़र करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि करंट Partner के साथ पीछे जो भी अच्छे पल आपने बिताए आप उनके बारे में बहुत सोच रहे हैं, या फिर वही अच्छी मेमोरीज़ आपको बहुत ज़्यादा याद आ रही हैं। कुछ के लिए हो सकता है पास्ट का कोई Relationship है, पास्ट का कोई इवेंट है, पास्ट की कोई जगह है, पास्ट की कोई बात है। अगेन मैं कहूँगी सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड पास्ट की बात करता है और ये कार्ड रिवर्स है, तो कहीं पास्ट की ही एनर्जीज़ में आप बहुत ज़्यादा गुम रहते हुए दिख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे कॉन्टम्पलेशन का कार्ड भी इन्हीं एनर्जीज़ को और कंफर्म करता है कि आप बहुत ज़्यादा you know किसी चीज़ को लेकर सोच रहे हैं, एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में रह रहे हैं, और इसीलिए शायद या तो एक अकेलापन है या फिर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए यहाँ पे टू ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड भी कहीं Partner के साथ किसी लेवल पे एक डिस्टेंस महसूस करने की या फिर आने की बात करता है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये डिस्टेंस भी सब लियोस के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि फिजिकली आप दोनों साथ हैं, लेकिन मेंटल इमोशनल लेवल पे एक डिसकनेक्ट या तो आप महसूस कर रहे हैं या फिर you know आप लाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि भाई मेंटली इमोशनली आप कनेक्टेड हैं, लेकिन फिजिकल एक डिस्टेंस है, और इसीलिए देखिए हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा एक इंट्रोस्पेक्टिव मोड में हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर सोच रहे हैं।
और अब देखते हैं लियोस के आपके Partner की क्या एनर्जीज़ हैं। तो देखिए आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है फाइव ऑफ वॉन्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज़ में आपके Partner भी रह रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, तो ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जी सब लियोस के Partner के लिए डिफ़र कर सकती हैं। कुछ के लिए एक्सटर्नली हो सकती हैं, कुछ सिचुएशंस हैं, कुछ you know circumstances हैं जो इतने फेवरेबल नहीं हैं या फिर जिनकी वजह से इश्यूज़ और मसले हैं। और कुछ लियोस के Partner हो सकता है कि मेंटली इमोशनली एक दुविधा, एक कॉन्फ्लिक्ट किसी भी चीज़ को लेकर महसूस कर रहे हैं। कहीं देखिए एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं, या फिर ओवर प्रैक्टिकल ओवर रियलिस्टिक हो रहे हैं। कहीं कॉन्क्रीट चीज़ें इस Relationship के लिए चाह रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि उस तरीके से कहीं एक कमिटमेंट, कहीं एक कॉन्क्रीट चीज़ें इस Relationship में नहीं हो रही हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए रिसेप्टिविटी का कार्ड कह रहा है कि बहुत ही पेशेंस, बहुत ही सब्र, मन ही मन हर चीज़ के लिए रखते हुए दिख रहे हैं और उनको ऐसा लग रहा है कि बहुत ही डेडिकेशन, बहुत ही डिवोशन के साथ वो इस Relationship में रहे। या फिर देखिए हो सकता है कि मई स्टार्टिंग में या मई मंथ में बहुत ही डिवोटेड एनर्जीज आपके लिए लियोज उनकी तरफ से रह रही हैं। यहाँ पे द यंग ब्राइड का कार्ड कह रहा है कि कहीं मन ही मन उनको ऐसा लग रहा है कि भाई वो रिस्पेक्ट, वो औहदा, वो लेवल, वो पोजीशन लियोज़ आपने कभी भी उनको नहीं दिया। मैं ये नहीं कह रही कि लियोज़ ऐसा आपने किया, लेकिन ऐसा आपके Partner मन ही मन महसूस कर रहे हैं। और देखिए जो भी मिड मई तक हो फिर भी वो कहीं आपके साथ टुगेदरनेस चाह रहे हैं, बहुत कॉन्फिडेंट कुछ चीज़ों को लेकर अगेन मई एंड में महसूस करते हुए दिख रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं, नेक्स्ट स्टेप्स प्लान करना चाह रहे हैं, इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। और यहाँ पे इंटीमेसी का कार्ड भी कहता है कि आपके साथ एक क्लोजनेस चाह रहे हैं, बहुत श्योर, बहुत सेफ होके, चाहे धीरे धीरे ही एक ग्रोथ, एक प्रोग्रेस इस Relationship में लाना चाह रहे हैं। और अब देखते हैं लियोज़ की मई मंथ में क्या हो रहा है। तो मई मंथ के लिए देखिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द इनिशियल डिफ़िकल्टी, और ये कार्ड बहुत ही क्लियरली कह रहा है कि कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में कुछ इश्यूज़, कुछ मसले, कुछ प्रॉब्लम्स आप दोनों के बीच में या फिर किसी भी रीज़न की वजह से रह रहे हैं। और देखिए आप दोनों के कार्ड्स में हमने देखा भी था कि आप भी लियोज मन ही मन किसी चीज़ को लेकर परेशान हो रहे हैं। यहाँ पे फेलियर, ऑब्सेशन एंड ग्रीड के कार्ड्स आपके लिए हैं और आपके Partner के लिए सरफेस लेवल के लिए फाइव ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात कर रहा था और वही कहीं you know May month की भी एनर्जीज़ के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और शायद इसीलिए यहाँ पे सेवन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक पॉज लेना चाह रहे हैं, कैसे चीज़ों को आगे बढ़ाएं या फिर क्या डायरेक्शन लें उसी के बारे में सोच रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड हो सकता है कुछ डिसीजंस, कुछ चॉइसेस भी लेना चाह रहे हैं जो कि इतना आसान अगेन आप दोनों या आप दोनों के लिए रहता हुआ नहीं दिख रहा है। तो देखिए नटशेल में कुछ इश्यूज़ हैं, कुछ मसले हैं जिनको लेकर एक पॉज लेते हुए दिख रहे हैं, एक पैसिव एनर्जीज़ हैं। लेकिन देखिए कहीं मिड मे के लिए द स्टार का कार्ड कहता है कि एक उम्मीद जागती हुई दिख रही है, एक होप आती हुई दिख रही है और कहीं देखिए एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड भी सरफेस लेवल पे रह रहा है। डीपर लेवल के लिए लिबरेशन का कार्ड लिटरली अगर हम देखें तो किसी चीज़ से एक फ्रीडम आने की बात करता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, ये फ्रीडम सबके लिए डिफर कर सकती है। कुछ लोगों के लिए प्रॉब्लम्स, इश्यूज, परेशानी हो सकती हैं जिनसे एक छुटकारा आपको मिल रहा है। और देखिए इनिशियल डिफ़िकल्टी में हमने देखा भी कि कुछ इश्यूज़ हैं, तो फिर से देखिए कुछ लोगों के लिए ऐसा रह सकता है, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस Relationship से ही you know एक फ्रीडम आप चाह रहे हैं, आगे बढ़ना चाह रहे हैं। और देखिए ये दो चीज़ें जो मेरे माइंड में आई, मैंने कहा यहाँ पे लिबरेशन का कार्ड किसी चीज़ से छुटकारा पाने की, मिलने की बात करता है, कहीं you know एक फ्रीडम वाली एनर्जीज़ की बात करता है, क्योंकि लिबरेशन के ऊपर द स्टार का कार्ड है तो एक पॉजिटिव एनर्जीज़, ये फ्रीडम, ये लिबरेशन वाली एनर्जीज ज़्यादा लाती हुई दिख रही हैं, एक उम्मीद, एक होप ज़्यादा अगेन आपकी लाइफ में लाती हुई दिख रही हैं। एंड देखिए एंड में के लिए यहाँ पे queen of wands and deception के कार्ड्स कहते हैं कि सरफेस लेवल पे बहुत एक एंथुसियाज्म रह रहा है, एक्साइटमेंट रह रही है और जो भी फीमेल हैं इस रीडिंग में उनकी तरफ से काफ़ी एक एक्टिव एनर्जीज़ हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए देखिए एक मायूसी किसी चीज़ को लेकर रह रही है, एक उदासी किसी चीज़ को लेकर रह रही है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस डिफर कर सकते हैं। यहाँ पे हम सिर्फ एनर्जीज देखते हैं। तो फिर से हम queen of wands and deception के कार्ड की एनर्जीज़ को देखें तो सरफेस लेवल पे बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजसली अपफ्रंट होके आप लोग हर चीज़ को डील कर रहे हैं, एंथुसियाज्म है, एक्साइटमेंट है, एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, लेकिन मन ही मन कोई चीज़ आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को किसी लेवल पे परेशान कर रही है और उसी की वजह से एक मायूसी, एक उदासी भी रह रही है।
तो ये थी लियोज़ आप लोगों के लिए मई 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।